मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
दिल्ली, यूपी में बारिश, जाने झारखंड, बिहार सहित अन्य राज्यों के मौसम का हाल। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश में पिछले तीन दिनों से बारिश का सिलसिला जारी है। कई जिलों में सुबह से ही झमाझम बारिश हो रही है तो वहीं कई जगहों पर धूप निकली हुई है। मौसम विभाग की मानी तो आज वेस्ट यूपी में आंधी बारिश के आसार हैं। कुछ स्थानों पर भारी बारिश संभव है। इसके अलावा स्काईमेट वेदर के अनुसार 24 घंटे के दौरान पश्चिमी हिमालय पर हल्के से मध्यम बारिश और गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। ऊँचे पहाड़ों पर एक या दो स्थानों पर बर्फबारी भी हो सकती है। तमिलनाडु और दक्षिण आंध्र प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश और कुछ स्थानों पर भारी बारिश संभव है। यहाँ हल्की बारिश संभव। स्काईमेट वेदर के अनुसार अगले 24 घंटे के दौरान सिक्किम, असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, तटीय आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों, विदर्भ और छत्तीसगढ़ में हल्की से मध्यम बारिश और पूर्वी मध्य प्रदेश और झारखंड में एक या दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। उत्तर प्रदेश, बिहार, उत्तर पश्चिमी और पूर्वी राजस्थान, मध्य प्रदेश के शेष हिस्सों, ओडिशा, तेलंगाना, केरल, दक्षिण कर्नाटक और गुजरात, हरियाणा, पंजाब और दिल्ली में एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश संभव है। देश की राजधानी दिल्ली और यूपी समेत राज्य में लगातार हो रही बारिश ने मई में ठंड का एहसास करा दिया। मई में जहाँ भीषण गर्मी पड़ना चाहिए, वहाँ घरों में ऐसी बंद पड़े हैं। मीडिया रिपोर्ट्स से मिली जानकारी के मुताबिक अभी गर्मी से राहत मिलेगी, क्योंकि आज भी राजधानी के कई इलाकों में बारिश की संभावना जताई गई है। फ़िलहाल सुबह सुबह दिल्ली में घना कोहरा छाया हुआ है। सात मई तक मौसम रहेगा खुश। आईएमडी से मिली जानकारी के अनुसार आठ मई तक राजधानी का तापमान अधिकतम 34 डिग्री और न्यूनतम तापमान 21 डिग्री तक पहुँच सकता है। वहीं मौसम विभाग ने हिमाचल में भी 9 मई तक बारिश का येलो अलर्ट जारी किया। बंगाल की खाड़ी में 9 मई के आसपास एक ग्रीष्मकालीन चक्रवात आने का अनुमान है। हालाँकि इसके मार्ग और तीव्रता के बारे में अभी आकलन नहीं किया गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने ये जानकारी दी। आईएमडी के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्रा ने कहा कि संख्यात्मक मॉडल के अनुसार 9 मई के आसपास चक्रवाती तूफ़ान के लिए स्थिति अनुकूल होने का संकेत है, लेकिन इसकी गति और तीव्रता 7 मई को कम दबाव का क्षेत्र बनने के बाद निर्धारित की जा सकती है। उन्होंने कहा कि हालाँकि अभी तक देश के तट पर इसके पहुँचने के संबंध में कोई पूर्वानुमान नहीं है, लेकिन मछुआरों को सात मई से समुद्र में न जाने की सलाह दी गई है। मिलते हैं इसी प्रकार की अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।